बिहार लोग सीवा आयोग द्वारा जारी एक लाग सतर हजार हजार पद पर होई सिक्षक भरती परिक्षा के परिणाम जारी होने के बाद अब इस पर सियासत तेज हो गई है चहां एक तरफ बिहार की निती स्टिश्मी की सरकार इसे अब तक सबसे बरी उपलब्दी बता रही है तो वहीं दूसरी तरफ परिक्षा परिणामों को लेकर सवाल भी उठाये जा रहे है पूर्व सीएम जीतारा मांजी ने इसे लैंड फॉर जॉब स्कैम से बड़ा घोटाला बता दिया तो बिहार लोग सिवायोग बीपीएसी की एक लाग सत्तर हजार पदों पर होई सिक्षक बहाली परिक्षा के रिजल्ट में गरबरी के आरोप लगा रहे हैं इसे लेकर अभियर्तियों ने नितीज सरकार के खिलाफ आंदोलन की चेतावनी भी दे दी है तो वहीं दूसरी तरफ मांजी के सुर में सुर मिलाते हुए अब चिराग पास्वार ने परिक्षा भरती परिनामों को लेकर राज्य सरकार को कट गरे में खरा कर दिया है चिराग ने दावा किया है कि बीपे से सिक्षक बहाली के रजल्ट में धांदली की गई है उन्होंने यारोप लगाया है कि मुख्य मंत्री नितीज कुमार के नरत वाली सरकार ने बैक डोर यानी पिछले दरवाजे से लोगों को नौकरिया दे दी है सिक्षक बहाली में ब्रस्ता चार हुआ है अस दौरान उन्होंने कहा है कि सिक्षक बहाली में गरबरी तो हुई है सीएम नितीश कुमार के शासन काल में पारदार्शता से होता है हर जगा एक बैक डोर खुला रहता है प्रस्ता चार के जड़िया अपने लोगों की नियुक्ति हो जाए यही कारण है कि इतने सालों से नियुक्तियां लंबित होने के बावजूद आक्रोज देखने को मलता है बता दे कि चिराग पास्वार ने नितीश शरकार के खलाफ विरोत कर रहे है सिक्षक अब भीरतियों का भी समर्थन किया है उन्होंने आगे कहा है कि सिक्षक नियुक्ति पूरी होगी या नहीं आशंका है कि विवादों में उलच कर रह जाएगी चिराग पास्वार ने सिक्षक बहाली में गरबरी की जाच की मांग की है उन्होंने कहा है कि आज हमारी सरकार होती तो तुरंतस का हल निकाला जाता मगर जीने यह काम करना है ना तो वो उस विवाद के मंत्री है और ना ही मुक्यमंत्र अस दुसा में गंभीर है सीम नितीश को अस बात से कोई फर्क नहीं परता है कि वो जातियों में समाज को बाटने लगे हुए है पूर्व मुक्यमंत्री जीतर ना मांजी ने नितीश शरकार पर BPSC सिक्षक नियुक्ती में रेलवे के लैंड फॉर जॉब की तरह घोटाले का आरोप लगाया है उन्होंने इस मामले की उचसतर ये जाज की मांग भी की है हिंदुस्तानी अवाम मोर्चा हम सुप्रीमों मांजी ने कहा कि सिक्षक नियुक्ती में आरक्षन की अंदेखी कर मनी फॉर जॉब स्कीम के तहत अब भी अर्थियों को सरकारी नौक्रियां बाती गई है उन्होंने कहा है कि आरक्षन की अंदेखी कर रही ये न्यूक्तियां रेलवे के लैन्प और जॉब के तरज पर मनी फोर जॉब स्कीम के तहट की गई है पैसा दो सरकारी नौकरी लो गोटाले क्यों चस्तर ये जाच होनी चाहिए बिहार सरकार ने युवाओ को बड़ा गर्क कर दिया है बता दे कि मुख्यमंतरी नितीश कुमार 2 नौवंबर को पटना के गांधी मैदान में नव नियूक्ति सिक्षकों को नियूक्ति पत्र बाटेंगे नितीश शरकार अब तक की सबसे बरी सिक्षक बहाली को सफल आयो जिन बताने मज़ुटी है लेकिन दूसरी तरफ सिक्षक अभियर्थियों के विरोध और वपक्ष के आरोपों के बाद अब इस पर राजनीती तेज हो गई है अब इस पर सियासत तेज हो गई है एक तरफ चिराग पास्वान नितीश सरकार पर अरोप लगा रहे है तो वहीं मानजी भी लगा रहे है आसे ही तमाम अब्डेट्स के लिए वरे रहे हैं NBC24 पर